एमएलए एमपी क्यों बनाते हैं? ताकि वो हमारी आवाज उठा सके, हमारी बात मनवाएं, इसीलिए बनाते होंगे। कोई हेमा मालिनी तो है नहीं जो चाटने के लिए बनाते हो।
कि कांग्रेस को भी ध्यान रखना चाहिए कि हेमा मालिनी जी आयु में श्रीमती सोनिया गांधी जी के आयु वर्ग के समकक्ष है। क्या अपने से इतनी बड़ी महिला के लिए ऐसे शब्द का प्रयोग करना उचित है? इसमें विषय सिर्फ randeep surjewala जी का नहीं है, यह विषय कांग्रेस पार्टी की एक व्यवस्थित और कुत्सित मानसिकता का है, महिलाओं के प्रति एक व्यवस्थित और कुत्सित मानसिकता का है। एक तरफ हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं, जिन्होंने महिला सम्मान को किस ऊंचाई तक पहुंचाया है कि भारत यदि चांद के अछूते कोने दक्षिणी ध्रुव को छूने वाला दुनिया का पहला देश बना तो प्रधानमंत्री जी ने उस पॉइंट का नाम पॉइंट शिव शक्ति रखा। और आपको ध्यान हो, ये कहते समय उन्होंने कहा भी था कि इस अभियान में जो महिला वैज्ञानिकों ने योगदान दिया है, इसलिए हम शिव और शक्ति दोनों की आराधना कर रहे हैं। वो इस ऊंचाई तक ले जाते हैं महिलाओं के सम्मान को, और कांग्रेस इस निम्नता तक ली जाती है जिसे प्रेस कॉन्फ्रेंस में औपचारिक रूप से बोलना भी उचित नहीं होता है। हमारी शब्दावली है नारी शक्ति वंदन अधिनियम, हमने महिला आरक्षण बिल नहीं कहा, और उनकी शब्दावली है ये। और मैं यह भी कहना चाहता हूं कि इसमें विषय सिर्फ randeep surjewala जी का नहीं है, यह विषय कांग्रेस पार्टी की एक व्यवस्थित और कुत्सित मानसिकता का है, महिलाओं के प्रति एक व्यवस्थित और कुत्सित मानसिकता का है। This is not just a mere and isolated statement by a Congress leader, but a structured and well thought of dastardly mindset of the Congress party regarding the dignity of the women. मात्र कुछ दिन पहले की तो बात है जब कांग्रेस के सोशल मीडिया की जो चीफ हैं उनके ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से, यानी कांग्रेस के औपचारिक ट्विटर हैंडल से किस प्रकार का अभद्र शब्द और जिसने मंडी की पवित्र भूमि के बारे में इस ढंग का भाव लिखा वो आया। और मजे की बात है, आज तक कोई कांग्रेस में उसे खोज नहीं पाया। तमाम चीजें खोज खोज के भाषण दे दे रहे हैं, आज तक नहीं पता लगा पाए कि उनके यहां से ट्वीट किसने किया था। आपने देखा था अभी कुछ दिन पहले राहुल गांधी जी ने ऐश्वर्या राय बच्चन जी के लिए किस प्रकार के शब्दों का प्रयोग किया था। यहां मैं यह भी कहना चाहता हूं कि कांग्रेस को यह भी ध्यान रखना चाहिए कि हेमा मालिनी जी आयु में श्रीमती सोनिया गांधी जी के आयु वर्ग के समकक्ष हैं। क्या अपने से इतनी बड़ी महिला के लिए ऐसे शब्द का प्रयोग करना उचित है? हेमा मालिनी जी स्वतंत्र भारत के बाद के समय में जो सेल्फ मेड महिलाएं हैं, यानी आत्मनिर्भरता के द्वारा अपने प्रयास के द्वारा स्थापित होकर राष्ट्रीय स्तर पर एक पहचान बनाने वाली महिलाओं की जो एक शक्ति है वो उसकी प्रतीक है।
वो किसी अनुकंपा से बनी हुई, प्राप्त की हुई क्षमता की प्रतीक नहीं, अपनी क्षमता से महिला क्या स्थान बना सकती है उसके प्रतीक है। और हमारी पार्टी में निरंतर उसी महिला शक्ति को आगे बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। परंतु कांग्रेस पार्टी के लिए मैं याद दिलाना चाहता हूं, कितनी बातें कही जाएं। राहुल गांधी जी ने, आपको यदि याद हो, 10 अक्टूबर 2017 को कहा था कि आरएसएस की शाखाओं में छोटे-छोटे कपड़े पहन के महिलाओं को कभी देखा है क्या? ये छोटे श-, कपड़े शब्द का क्या तात्पर्य था? राहुल गांधी जी का बड़ा प्रसिद्ध बयान है, आप याद करिए कि लोग मंदिर जाते हैं छेड़खानी करने के लिए, यानी सनातन धर्म, हिंदू धर्म के पवित्र स्थान को के साथ महिलाओं के अपमान की बात को जोड़ने का प्रयास करना। अभी हाल ही में आपने संदेश खाली के बारे में तो देख ही चुके हैं। यहां तक कि दिग्विजय सिंह जी का वो बड़ा प्रसिद्ध और कुख्यात बयान आपको ध्यान होगा, जो वो अपनी ही पार्टी की एक महिला पदाधिकारी के बारे में उन्होंने कैसा आपत्तिजनक बयान किया था। अभी पिछले वर्ष की तो बात है। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता राजस्थान में शांति धारीवाल जी जो ये कहते हैं, जब ये बात आई कि एनसीआरबी के डाटा के हिसाब से राजस्थान में सर्वाधिक रेप होते हैं, तो कहते हैं कि इसलिए होते हैं कि राजस्थान मर्दों वाला प्रदेश है। ये घृणित मानसिकता है महिलाओं के बारे में। याद करिए शशि थरूर जी ने 19 नवंबर 2017 को जब मिस वर्ल्ड का खिताब मानुषी छिल्लर को मिला था, तो ये मजाक उड़ाया था कि चलिए इस समय हमारे चिल्लर को भी वर्ल्ड, मिस वर्ल्ड का खिताब मिलने लगा। ये अपनी क्षमता योग्यता से विश्व वैश्विक स्तर पर स्थान बनाई हुई एक युवा महिला के बारे में उनकी टिप्पणी थी। श्री प्रकाश जायसवाल जी का वो बयान, बहुत पुराना बयान, जो उन्होंने महिलाओं के बारे में और नई शादी और पुरानी शादी के बारे में बोला था, यह दर्शाता है कि सोच क्या है महिलाओं के बारे में। सिद्धारमैया जी जो अभी वर्तमान में मुख्यमंत्री हैं, हम सबको वो घटना याद है जिसमें कि उन्होंने एक महिला की चुन्नी खींचते हुए वो दृश्य दिखाई पड़ा था। आप सबको याद होगा 15 अप्रैल 2018 को जब कांग्रेस पार्टी की तरफ से प्रदर्शन हो रहा था इंडिया गेट पे कठुआ की घटना को लेकर, तब कांग्रेस की महिला कार्यकर्ताओं ने पार्टी को लिखित शिकायत की थी कि उनकी पार्टी के कार्यकर्ताओं ने महिला कार्यकर्ताओं के साथ अभद्रता की। ये कांग्रेस की मानसिकता, इसीलिए मैंने कहा यह व्यवस्थित और कुत्सित मानसिकता है। महिलाओं के प्रति अभद्रता इनके मन मस्तिष्क में भरी हुई है। याद करिए रेणुका चौधरी जी का बयान, उन्होंने कहा था रेप तो होते रहते हैं। मतलब इतनी बड़ी घटना जो किसी महिला के लिए पूरे जीवन का सबसे बड़ा आघात हो, उसके बारे में इस प्रकार का प्रमाण बोलना। 25 जून 2018 को छत्तीसगढ़ में एनएसयूआई की एक कार्यकर्ता ने एनएसयूआई के तत्कालीन अध्यक्ष के ऊपर आरोप लगाया कि वो उन्होंने उनके साथ अभद्रता और यौन शोषण करने का प्रयास किया।
राहुल गांधी जी की मौजूदगी में 13 अप्रैल 2018 को एक महिला पत्रकार के साथ जो कुछ हुआ, एक बड़े चैनल की महिला पत्रकार के साथ, वो सब आपको पता होगा। और इतना ही नहीं, अभी कुछ पिछले ही साल की तो बात है, याद करिए इंडिया गेट के एक प्रदर्शन में प्रियंका गांधी जी की उपस्थिति में प्रियंका गांधी जी के साथ भी अभद्रता की खबरें आई थीं। तो आप सोच लीजिए कि इन लोगों की मानसिकता किस प्रकार की रहती है। और ये सोच, मैंने कहा कुत्सित तो है और व्यवस्थित भी है। व्यवस्थित सोच क्या है, मैं कोट करना चाहता हूं कि कर्नाटक के तत्कालीन कांग्रेस अध्यक्ष बी सत्यनारायण जी ने कहा था, जब दिल्ली रेप की घटना हुई थी, कि भारत को आजादी मिली है तो क्या महिलाओं को रात में घूमने की आजादी मिली है? This was his mindset. अभी कर्नाटक के कांग्रेस के बहुत senior, one of the senior most MLA B Shankarappa, Shiv Shankarappa ने कहा है कि महिलाओं को कोई दूसरा काम नहीं आता, उन्हें सिर्फ खाना बनाना चाहिए, इसके अलावा कोई दूसरे काम में रुचि नहीं लेनी चाहिए। अब आप समझिए, 27 दिसंबर 2012 को आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री बोत्सा सत्यनारायण जी ने कहा था कि अगर रेप से बचना है तो महिलाओं को घर में रहना चाहिए। इसीलिए मैंने कहा दिस इज स्ट्रक्चर्ड. ये जो बयान है surjewala जी का, ये सीरीज है, ये धारावाहिक है, ये कोई अचानक अकेला नहीं है। फिर आपको याद हो, हरियाणा प्रदेश कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता ने कहा था कि 90% जो बलात्कार के मामले होते हैं वो तो आम सहमति से होते हैं। चलो वो तो प्रवक्ता था। राजस्थान के मुख्यमंत्री के रूप में अशोक गहलोत जी ने आंकड़ा देते हुए कहा कि 57% केस फर्जी होते हैं बलात्कार के, ये बतौर मुख्यमंत्री मैं कह रहा हूं। सोचिए इनकी। और वहीं पे उनका वरिष्ठ मंत्री कह रहा है कि राजस्थान मर्दों वाला प्रदेश है इसलिए ज्यादा होता है। दिस शोज द माइंडसेट. और मैं कह सकता हूं, नैना साहनी को तंदूर में जलाने से लेके संदेश खाली में आदिवासी महिलाओं की इज्जत के साथ खिलवाड़ और उस हैवान को सेकुलर संरक्षण देने तक जो कुछ कांग्रेस पार्टी ने किया है, वो महिलाओं और स्त्री शक्ति के प्रति उनके मन में क्या भरा है, ये उसका प्रमाण है। सामने क्या दिखाना चाहते हैं वो बरबस मैंने आपको एक नहीं डेढ़ दर्जन उदाहरण गिना दिए हैं जिसके द्वारा यह स्पष्ट हो जाता है। और मैं यह भी बताना चाहता हूं, हम किसको मानते हैं? हम ये मानते हैं कि हम आदिशक्ति स्त्री का प्रतीक मानते हैं महिला को। वैसे तो एक दूसरे नजरिए से मैं कह दूं, इनको तो कहीं पर महिला शक्ति का उद्धरण आ जाए तो वो भी गले के नीचे नहीं उतरता है। फट से अगर कोई राजनीतिक हित दिखे तो किनारे कर लेते हैं। वंदे मातरम का जो पूरा गान था, जो पोर्शन कांग्रेस ने हटा दिया था, जो उनके यहां नहीं गाया जाता, हमारे विचार परिवार में गाया जाता, उसमें क्या लाइन है? अबला केनोमा तो बोले, बहुदल धारणी रिपुदल वारणी, भुजये तुमिमा शक्ति, शरीरे बहुते शक्ति, भुजये हृदय तुमिमा भक्ति। हम तो भुजा में शक्ति, रिपुदल वारणी उस रूप में स्वीकार करते हैं, आपको स्वीकार नहीं होता है। इसलिए मैं कहना चाहता हूं इस विषय के ऊपर देश की जनता इसे देखे और निश्चित रूप से जो अपमान और अवमानना की गई है, निरंतर की गई है, व्यवस्थित रूप से की गई है, उसका संगठित रूप से जवाब इन चुनावों में देश की जनता देगी। यह मेरा अनुरोध है।